नमस्कार, स्वागत है। चलो जी स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं जो statistics में एक पार्ट और बाकी रह गया था, that is standard deviation and variance. अगर आप csir net के स्टूडेंट हैं तो आपके जनरल एप्टीट्यूड में इस पे 2 से 3 क्वेश्चन बने हैं। अगर आप rpsc के क्वेश्चन हैं तो लगभग 2 से 3 क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए। तो स्टूडेंट इन दोनों को मैं आज बताने वाला हूँ, है ना। स्टूडेंट रिकॉर्डेड पेज अवेलेबल है, आप बाय कर सकते हैं। स्टूडेंट बात करेंगे वेरिएंस एंड स्टैंडर्ड डेविएशन। स्टूडेंट अगर आप स्टैंडर्ड डेविएशन की बात करें, अगर आपको कोई भी सब्सक्रिप्शन से लेके डाउट है तो आप हमारी हेल्पलाइन नंबर पर बात कर सकते हैं। If you have any doubt regarding the subscription you can ask to the our helpline number, है ना। चलिए जी, सुन बात करेंगे स्टैंडर्ड डेविएशन की बात करें और वेरिएंस की बात करें। सुन वेरिएंस को हम सिग्मा स्क्वायर से डिनोट करते हैं और इसका जो फार्मूला होता है, है ना, वो हमारे पास होता है सुन 1 upon and summation x minus x bar का होल स्क्वायर, है ना। एक्स आई आता है यहाँ पे, where I is equal to 1 to n। Student कल मैंने आपके सामने मीन डेविएशन अबाउट मीन और मीन डेविएशन अबाउट मीडियन बताया था, पर सुन उस टूल की कुछ कमियां होती है, है ना। अल्टीमेटली हम ये देखना चाहते हैं कि जो डेटा है हमारे पास वो एवरेज से कितना स्प्रेड आउट हो रहा है, कितना डिस्पर्जन आ रहा है। इसको हम यहाँ पे मीन डेविएशन से चेक करते हैं, पर वो इतना अच्छा टूल नहीं है, उसकी कुछ कमियां रहती है। उस कमियों को यहाँ पे हम इस कंसेप्ट से कम कर सकते हैं, है ना। That is variance and standard deviation. इसका मतलब ये होता है कि जो मीन से डेटा कितना वेरी कर रहा है, है ना, ठीक है। तो सुन यहाँ पे अगर इसका मैं अंडर रूट ले लूं तो इसको हम स्टैंडर्ड डेविएशन कहते हैं और ये हमारे पास वेरिएंस कहलाता है ना। This is known as a variance, है ना। और सुन यहाँ पे इसका जो अंडर रूट होता है वो स्टैंडर्ड डेविएशन कहलाता है, जिसकी वैल्यू हमारे पास होती है under root of 1 upon n x I minus x bar का होल स्क्वायर, राइट। अगर मैं आपके सामने एक एग्जाम्पल लूँ और उस एग्जाम्पल के थ्रू समझाने की कोशिश करूँ तो कैसे हम इसको निकालते हैं। जैसे मान लीजिए हमारे पास एक क्वेश्चन दे रखा है, है ना बेटा, x हमारे पास गिवन है यहाँ पे, अगर देखें तो 6 8 10 12 14 16 18 20, है ना, एंड 22 एंड 24, राइट। ये हमारे पास गिवन है। हम सबसे पहले यहाँ पे x बार की वैल्यू निकालेंगे, चूंकि हमारे पास x data given है तो समेशन x upon n की यहाँ पे क्या कर देंगे हम, वैल्यू निकाल देंगे ना। बेटा चाहो तो इसको आप जोड़ लीजिए, जब इसको जोड़ेंगे तो सुन यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी 6 और 8 14 10 24 36 40 50, है ना, 60 56 एंड 64 74 74 और 84 94, है ना, 96 96 और 100 140, I think 140 यहाँ पे इसकी वैल्यू आएगी, राइट, है ना। एंड 150 आ रहा है क्या? ओके 150 आ रहा पक्का, मुझे 140 लग रहा है।
ठीक है, ठीक है, 2 2 4 2 6 2 8 2 10, है ना। तो सुन यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी 150 अपॉन 10, तो इसका जो एवरेज आएगा वो 15 आएगा, राइट। अब हम क्या करते हैं सुन यहाँ पे x minus x बार की वैल्यू निकालते हैं, क्योंकि हमें निकालना है स्टूडेंट इसका वेरिएंस। सुन वेरिएंस का जो फार्मूला होता है वो होता है 1 upon n summation x minus x bar का होल स्क्वायर, राइट। बट हम क्या करेंगे यहाँ पे x minus x बार निकालेंगे, है ना। तो बेटा x बार हमारे पास यहाँ पे कितना 15 है, तो इसको 15 से माइनस करेंगे तो सुनिए आ जाएगा माइनस का 9, है ना, माइनस का यहाँ पे हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी वो 7 आ जाएगा, है ना, माइनस का 5 एंड सुनिए यहाँ से हमारे पास आएगा माइनस का 3, माइनस का 1, 1 2 एंड 5 7 एंड सुनिए यहाँ पे हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी 15 और 9 आ जाएगा, राइट, है ना। इसमें हमें यहाँ पे चाहिए x minus x बार का होल स्क्वायर, है ना, क्या चाहिए, होल स्क्वायर चाहिए। सुन होल स्क्वायर चाहिए तो इसका स्क्वायर कर देंगे, ये आएगा 81 49 25 9 1 1 4 25 49 एंड 81, है ना। ऑलमोस्ट डेटा
3 3 और 9 आ रहा है।
है कहाँ पे 18 में 3 आएगा, है ना, ये 3 आएगा यहाँ पे I think, और ये हमारे पास 9 वैल्यू आएगी, है ना। बाकी तो डेटा ऑलमोस्ट सेम ही आ रहा है ना। तो सुन यहाँ से अगर मैं इस डेटा को ऐड करूँ तो हमारे पास यहाँ पे कितनी वैल्यू आएगी सुन, ये आएगा 90, है ना, 90 और I think यहाँ से हमारे पास 90 आ रहा है, 90 और 50, 90 और 50 की बात करें 135, 135 और 5, 140, 160, 160, 16 2 32, 320। I think यहाँ से इसकी जो वैल्यू आएगी x minus x बार का whole square is equal to 320 हमारे पास वैल्यू आ जाएगा।
330, 165।
165 आ रहा है, एक मिनट चेक कर लेते हैं कैसा आ रहा है। ये आ रहा हमारे पास 90 एंड 90 और 140, है ना, ठीक है, 140 और 20, अच्छा 140 और 20 की बात करी जाए तो 160, 165, है ना, 165 और 165 की बात करी जाए तो 330 हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाएगी। इसमें सिग्मा स्क्वायर की जो वैल्यू आएगी वो आएगी 1/15, है ना, एंड इसमें यहाँ से हम क्या रख देंगे, इसकी वैल्यू 330 रख देंगे, राइट। अगर हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो सुन यहाँ पे जो वेरिएंस आएगा इसको बोलते हैं वेरिएंस, है ना, ठीक है ना, वेरिएंस है ना। तो सुन यहाँ से हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, 15 2 30, है ना, एंड सुन यहाँ से हमारे पास ये आएगा I think 22 हमारे पास यहाँ पे क्या आ रही है इसकी वैल्यू आ रही है। अगर आपसे बोला जाए कि what is the value of standard deviation, है ना, तो सुन इसका जो स्टैंडर्ड डेविएशन आएगा वो हमारे पास क्या आएगा, सुन √22 आ जाएगा। तो इस प्रकार से हम यहाँ पे इसकी वैल्यू बहुत ईजिली निकाल सकते हैं, है ना, है ना। हाँ जी, आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट।
नेक्स्ट बात करते हैं सुन, अगर हमारे पास डेटा सीधा सीधा नहीं दे रखा है, साथ में हमें फ्रिक्वेंसी दे रखी है, तो उस वाले केस में हम कैसे यहाँ पे इसका स्टैंडर्ड डेविएशन और वेरिएंस निकालते हैं ना। ठीक है, स्टूडेंट यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगर हमारे पास x दे रखा है और f दे रखा है और हमारे पास यहाँ पे फ्रिक्वेंसी दे रखी है और डेटा दे रखा है, तो उस वाले केस में हमारे पास इसका जो फार्मूला होता है वो इस प्रकार से हम यहाँ पे लिखते हैं। इसमें हमारे पास एक तरीका ये भी होता है, नॉर्मली अगर हम बात करें तो स्टैंडर्ड डेविएशन की जो वैल्यू होती है वो इस तरह से भी लिखी जाती है, E x square minus E x का होल स्क्वायर, ये भी लिखते हैं। अगर हम बात करें तो सुन यहाँ से इसकी वैल्यू होती है summation x square f divided by summation x, है ना, summation f, I am sorry, है ना बेटा, ऐसा भी हम लिखते हैं इसको, एंड माइनस बेटा ये आएगा summation x upon summation f का होल स्क्वायर। अगर हम समेशन एफ को कैपिटल एन मान लें, है ना, तो बेटा इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, sigma square is equal to बेटा ये आएगा summation x square upon f upon n minus summation x का whole square upon capital N square आएगा। अगर मैं इस एन स्क्वायर को कॉमन ले लूँ यहाँ पे तो 1 अपॉन एन स्क्वायर आएगा बेटा, यहाँ आएगा summation n x square f minus summation x का होल स्क्वायर। बेटा हम इसको इस तरह से भी कर सकते हैं। अगर मैं आपसे बोलूँ कि इसका स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होगा, तो बेटा ये फार्मूला हमारे पास इस प्रकार से भी होता है कि n summation x square f minus summation x का होल स्क्वायर, ये भी हमारे पास इसका एक फार्मूला होता है स्टैंडर्ड डेविएशन और मीन निकाल के, अगर हमें फ्रिक्वेंसी दे रखी है तो, राइट। आगे बढ़ते हैं, है ना। चलिए जी, कौन बोल रहा है सर स्टूडेंट को कोर्स परचेस करना है, हेल्पलाइन नंबर पे कांटेक्ट करें। हाँ जी, इधर देखिए स्टूडेंट, बात करते हैं आगे। स्टूडेंट अगर ये हमारे पास एक क्वेश्चन दे रखा है, ध्यान दीजिएगा, अगर हमारे पास ये क्वेश्चन दे रखा है बेटा, एक्स दे रखा है, साथ में हमारे पास एफ गिवन है, राइट। बेटा ये दे रखा है 3 8 13 18 एंड 23, है ना, और यहाँ दे रखा है हमारे पास 7 10 15 10 एंड 6। वैसे नॉर्मली देखा जाए जब भी हमारे पास इस प्रकार का क्वेश्चन होता है तो हमारे पास सिग्मा स्क्वायर का जो स्टैंडर्ड अगर वेरिएंस की बात करी जाए तो इसका फार्मूला हमारे पास ये भी होता है ना। नॉर्मली हमारे पास जो फार्मूला होता है वो होता है summation x minus x bar का whole square into f divided by summation f, हम ऐसा भी निकाल सकते हैं, राइट। और दूसरा फार्मूला हमारे पास ये भी होता है जो कि मैंने आपको अभी बताया था, यहाँ था ये हमारे पास एन स्क्वायर एंड यहाँ से हम इसको क्या लिखते हैं बेटा, n into summation x square f minus summation x का होल स्क्वायर ना इंटू एफ। बेटा ये हमारे पास फार्मूला होता है जो कि मैंने आपको अभी बताया था, याद हो तो ये वाला, है ना, ठीक है, समेशन एक्स स्क्वायर, सॉरी, है ना बेटा, यहाँ पे हमारे पास इसकी वैल्यू ये होती है एक्स स्क्वायर है ना, यहाँ पे ये एफ आएगा, माफी चाहूंगा, सुनिए एफ आता है ना, ये सुनिए एफ आता है यहाँ पे, ये हमारे पास एफ आता है ना।
ये हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू होती है, राइट, है ना। ये समेशन XF आता है ना। तो सुन यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये हमारे पास वैल्यू, अगर मैं ये वाला ही फार्मूला यूज करूंगा ज़्यादा इजी पड़ेगा, है ना। तो अगर मैं इसको निकालना चाहूँ तो सुन आराम से इसको निकाल सकते हैं, हमें ये फार्मूला यूज करना है। तो बेटा सबसे पहले हम क्या करेंगे, समेशन एफ की वैल्यू निकालेंगे ना, कि समेशन एफ कितना आ रहा है, और यही हमारे पास कैपिटल एन भी होता है। अगर आप देखेंगे तो 7 और 10 17 और 5 22 32 42 और 6 48, 48 आ रहा है, है ना। तो सुन एन की वैल्यू तो हमारे पास 48 आ गई है ना। चूंकि हम यहाँ पे हमें क्या बोला जा रहा है, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना, तो स्टैंडर्ड डेविएशन की जो वैल्यू होती है वो होती है 1 upon n under root of summation n, है ना, x square f minus summation x square, है ना, यहाँ पे summation x f, I am sorry, summation x f का होल स्क्वायर आता है ना बेटा। ये फार्मूला था, समेशन एक्स एफ का होल स्क्वायर आता है, राइट। तो बेटा ये की वैल्यू निकाल देंगे। अब बेटा हमें क्या क्या निकालना है, एक तो एक्स स्क्वायर एफ निकालना है ना, तो टेंशन मत लो। यहाँ पे मैं क्या करूंगा, सबसे पहले एक्स स्क्वायर निकाल दूंगा। बेटा एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई करेंगे तो 9 64 169 और 18 का स्क्वायर करके बात करी जाए तो 18 का स्क्वायर हमारे पास क्या होता है, 0 8 8 4 6 8 6 ये, एंड then सुनिए आएगा 18, है ना, then ये आएगा 4 2 एंड सुनिए 3, 324 हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू आ जाएगी। एंड सुनिए आएगा हमारे पास 36। फिर हमें क्या चाहिए भैया, हमें चाहिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर एफ और एक हमें चाहिए एक्स एफ, है ना। यहाँ से जब वैल्यू निकालेंगे तो बेटा यहाँ से आएगा हमारे पास summation x square f summation x f। बेटा ये वैल्यू उठा के आप यहाँ रख दीजिए, यहाँ रख दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है, कुछ नहीं करना, इजीली आप आराम से।
23 square.
नहीं एक्स हाँ 23 स्क्वायर आएगा ना, ठीक मैंने गलत कर दिया है ना। हाँ इसमें ये आएगा हमारे पास 23 स्क्वायर है ना, तो 23 स्क्वायर है 529 है ना, तो सुनिए ये हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाएगी, I am sorry, है ना, ठीक है। बेटा हम यहाँ पे जब डेटा निकालेंगे और इसकी वैल्यू पुट करेंगे, है ना, तो सुन इसकी जो वैल्यू आएगी अगर आप देखेंगे तो समेशन एक्स एफ की वैल्यू जो आएगी हमारे पास 614 आएगा अगर आप देखेंगे तो, है ना। और अगर यहाँ पे हम इसकी वैल्यू बात करें तो 9652 है ना, बेटा इसकी जो वैल्यू आएगी हमारे पास वो आएगी 9652 है ना। अगर हम देखेंगे तो ये आएगा 9652 है ना बेटा, इसके समेशन की वैल्यू आएगी। ये वैल्यू उठा के आप यहाँ रख दीजिए तो sigma is equal to 1 upon n, n की वैल्यू हमारे पास 48 आ रही है, एंड अंडर रूट ऑफ बेटा ये आएगा 48 और ये आएगा हमारे पास 9652 माइनस बेटा ये आएगा 614 का होल स्क्वायर, और इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ से हमारे पास इसके स्टैंडर्ड डेविएशन की वैल्यू आ जाएगी, राइट। तो इसके स्टैंडर्ड डेविएशन की वैल्यू आप निकाल के कैलकुलेट कर सकते हैं, है ना, है ना, क्योंकि 9652 आ रहा है हमारे पास, ये वैल्यू उठा के यहाँ रखेंगे 48 एंड 614 का होल स्क्वायर करेंगे। थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन होता है बट इस तरह से हम यहाँ पे इसको कर सकते हैं। क्या Mean इसका पॉइंट में आ रहा है इसलिए नहीं आएगा।
6 mean.
अगर इस क्वेश्चन का मीन देखोगे तो यहाँ पे जो मीन की वैल्यू आएगी, अगर आप summation x f upon summation f करने जाओगे तो ये पॉइंट की वैल्यू आएगी, है ना, और पॉइंट में फिर कैलकुलेशन करना भारी पड़ जाएगा। तो बेटर है कि हम ये फार्मूला यूज करेंगे यहाँ पे, राइट। आगे बढ़ते हैं, तो स्टूडेंट, कैसी लगी आपको क्लास? अगर आप इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप मैथ्स केयर ऐप पे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर सकते हैं, जहां पर हमने ये वाली क्लास के जो क्वेश्चंस है मैथ्स केयर ऐप पे हमने क्वेश्चंस को करवा रखा है, जो कि आप यहां पे जाके देख सकते हैं। मैथ्स केयर ऐप का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। अगर आप csir net, gate, CUTPG, iit jam, RPSC 1st grade, 2nd grade या किसी भी TGT PGT exam की तैयारी कर रहे हैं तो आपके बेसिक्स को क्लियर करने के लिए सीरीज आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। अगर इन क्लासेस को लाइव लेना चाहते हैं तो मैं रात को 9 से 10:30 इस क्लास को लेता हूं, Monday, Tuesday, Wednesday and Thursday, जो कि आप ये वाले चैनल पे इस क्लास को लाइव भी ले सकते हैं। पर ये सिर्फ लाइव होती है, रिकॉर्डेड आपको नहीं मिलती है। रिकॉर्डेड के लिए आपको इस चैनल पे बाकी और भी क्लासेस दिख जाएगी जिसका थ्योरी पोर्शन हमने करा रखा है। क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए आप मैथ्स केयर ऐप पे आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हैं।